Hello friends, मैं विष्णु RK EXAMcracker के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए maths के कुछ इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं। जैसा कि आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा, maths के सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन कुछ जो बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उनसे रिलेटेड बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक देखेंगे जिससे हम उसको सेकंडों में ही कर सकते हैं। इन क्वेश्चन को करने के लिए हमें कई बार तो पेन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम ऐसे ही देख के उनको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए करते हैं इन क्वेश्चंस को, देखते हैं इस पैटर्न पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उनको कैसे हमको करना होगा। और फ्रेंड्स ध्यान रखिए, ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इनको बिल्कुल ध्यान से देखिए। यहाँ पर हम शॉर्ट ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं। देखते हैं आज के पैटर्न के क्वेश्चन। देखिए, सबसे पहले ये क्वेश्चन देखिए, one divide by one multiply by two plus one by two multiply by three plus one by three multiply by four plus one by four multiply by five, one by five multiply by six और one by six multiply by seven plus one by seven multiply by eight plus one by eight multiply by nine. आपको पैटर्न को नोट करना है, पैटर्न को देखना है। ये एक सीरीज दी गई है सिंप्लीफिकेशन की, सरलीकरण के लिए, जिसको हिंदी में जो है सिंप्लीफिकेशन को हम सरलीकरण बोलते हैं, उसकी ये सीरीज दी गई है। आपको इसका क्वेश्चन का आंसर निकालना है। अगर आप इसको सिंपल बेसिक मेथड से इसका मल्टीप्लाई करके नीचे डिनोमिनेटर में और फिर एलसीएम लेके करने बैठोगे तो क्वेश्चन शायद काफ़ी लंबा समय ले लेगा और शायद अच्छे से ये इसका सही आंसर आप नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन इसको अगर आप एक ट्रिक के माध्यम से करेंगे तो बिल्कुल सेकंडों में आप आंसर दे सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको पैटर्न को नोट करना होगा। ऊपर डिनोमिनेटर मतलब न्यूमरेटर में, जो कि इस फ्रैक्शन का न्यूमरेटर है, उसमें कोई भी वैल्यू हो सकती है। आपको नीचे के जो डिनोमिनेटर है उसके पैटर्न को नोट करना होगा। यहाँ पर कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होने चाहिए, मल्टीप्लाई जो है उनके बीच एक सर्टेन डिफरेंस होना चाहिए, एक सीरीज फॉलो करनी चाहिए। जैसे one multiply by two, two multiply by three, यहाँ पर एक कॉन्जिक्यूटिव सीरीज है, एक एक का डिफरेंस है इनके बीच और ये नीचे मल्टीप्लाई में दिए गए हैं सभी। तो इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे, ये पैटर्न देखते ही आपको क्या करना है, इसको सोल्व करने का जो मेथड है उसमें क्या करेंगे हम, जो ये वाला दो नंबर्स को नीचे वाले नोट करेंगे, सबसे पहले वाला और सबसे लास्ट वाला, और फिर देखेंगे ये नीचे की टर्म्स रहेंगी, और फिर देखेंगे ऊपर वाली वैल्यू, जो ऊपर वाली वैल्यूज है उनको ऐड कर देंगे सभी को। कुछ नहीं करना, बिल्कुल सेकंडों में देखिए ऊपर वाली वैल्यूज को देखते हैं क्या वैल्यू आएगी। वन प्लस वन प्लस कितनी बार दिया गया है वन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार। तो यहाँ पर आठ बार हम वन को प्लस करेंगे तो यहाँ पर हमें आठ मिलेगा ऊपर वैल्यू। नीचे क्या करना है, सिर्फ जो सबसे पहली टर्म है और सबसे लास्ट टर्म है उसको मल्टीप्लाई में है तो साइन मल्टीप्लाई करेंगे। ऊपर आठ बचेगा और नीचे जो है आपका नाइन बचेगा, तो इसकी वैल्यू डायरेक्टली एट बाई नाइन। तो ये आप सही आंसर चूज कर सकते हैं, एट बाई नाइन इसकी ये वैल्यू हो जाएगी। देखिए बिल्कुल सेकंडों में आपने इतना लंबा चौड़ा क्वेश्चन कर दिया। पैटर्न को नोट करना है उससे रिलेटेड, फिर आपको जो ऊपर वाली वैल्यूज हैं यानी जो न्यूमरेटर में वैल्यूज हैं उनको सिर्फ ऐड करना है और नीचे वाली जो पहली वैल्यू है और सबसे लास्ट की वैल्यू है उसको मल्टीप्लाई कर देना, तो एट बाई नाइन आपकी वैल्यू। एक दो और क्वेश्चन देखते हैं कुछ इसी पैटर्न से रिलेटेड, लेकिन इसके चेंज पैटर्न पर है वो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है, थ्री डिवाइड बाई वन की पावर टू मल्टीप्लाई टू की power two, five divide by two की पावर टू मल्टीप्लाई थ्री की पावर टू, फिर नेक्स्ट है सेवन डिवाइड बाई थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई फोर की पावर टू, ऐसे करके लास्ट तक हमें चार पाँच ऐसे उनके स्क्वायर दिए गए हैं और ये नाइन से टेन लास्ट जो है नाइन और टेन है, नाइन की पावर टू डिवाइड डिवाइड और मल्टीप्लाई बाई टेन की पावर टू और ऊपर जो न्यूमरेटर में है वो नाइनटीन है आपका। तो देखिए पैटर्न लगभग सेम लग रहा है आपको, सिर्फ वैल्यू में क्या चेंज हुआ, यहाँ पर नीचे स्क्वायर दिए गए नंबर्स के, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं, एक एक का डिफरेंस है, एक दो दो तीन तीन चार, तो ठीक है। सीरीज हमारी सेम बन रही है पहले वाले पैटर्न पर, तो इसमें हम सेम जो प्रोसीजर है वो फॉलो करेंगे। सबसे पहले ऊपर की वैल्यू के लिए, न्यूमरेटर के लिए ऊपर की वैल्यूज़ को ऐड करेंगे, तो क्या आएगा, three plus sorry five plus seven plus nine plus eleven plus thirteen plus fifteen plus seventeen plus nineteen. वही सेम प्रोसीजर, नीचे के दो फैक्टर्स को देखेंगे, सबसे पहले वाला सबसे लास्ट वाला। ध्यान रखेंगे यहाँ पर स्क्वायर दिया गया है तो स्क्वायर को ही लेंगे साथ में, वन का स्क्वायर मल्टीप्लाई टेन का स्क्वायर, तो ये नीचे की वैल्यू आ गई। अब देखिए इनको ऐड करेंगे ऊपर वाली वैल्यूज को, तो यहाँ से हमको मिलेगा टोटल जो सम करेंगे, एक बार आप सम करके देख लीजिए, सम लगभग सबको करना आता होता है, तो ये सम होगा लगभग आपका जो है है नाइन्टी नाइन। और नीचे देखेंगे वन का स्क्वायर वन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, वन और हंड्रेड की मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड, तो आपकी वैल्यू सिर्फ सेकंडों में आप ये वैल्यू प्राप्त करेंगे, आपका आंसर 99 डिवाइड बाई हंड्रेड इसका सही आंसर होगा। देखिए बिल्कुल पैटर्न को देखना आपको नोट करना है और इस पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन को बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से ऐसे करेंगे। अब और देखते हैं एक दो क्वेश्चन जिनसे हम जो है इन क्वेश्चन को और सीखेंगे और इनके पैटर्न में कुछ जो है कैसे इनको करेंगे। देखिए ये क्वेश्चन है एक, One by two plus one by six plus one by twelve plus one by twenty plus one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety plus one by one hundred ten plus one by one thirty two. इस क्वेश्चन को देखने पे काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन प्रतीत होता है ये, और इसको करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा अगर हम एलसीएम लेके इसको करेंगे तो। अब देखते हैं इसको शार्ट ट्रिक से। देखिए हमने जो पैटर्न बताया उस पर भी ये नहीं दिख रहा है ऐसे देखने पे, तो ये उसी पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन है। इसको कैसे देखेंगे हम क्वेश्चन को, देखिए one divide by one two को क्या लिख सकते हैं हम, वन मल्टीप्लाई बाई टू। फिर सिक्स को क्या लिख सकते हैं, टू मल्टीप्लाई बाई थ्री। ट्वेल्व को three multiply by four, twenty को four multiply by five, thirty को five multiply by six, forty two को सिक्स मल्टीप्लाई बाई सेवन, और फिर फिफ्टी सिक्स को लिख सकते हैं हम वन बाई जो है सेवन मल्टीप्लाई बाई एट। तो इस तरह से ये सीरीज बनती जाएगी और लास्ट में वन थर्टी टू को क्या लिखेंगे हम, इलेवन मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व। तो ये देखिए अब आपको ये बिल्कुल सेम सीरीज नज़र आ रही है। पहले देखने पे हमें वो क्वेश्चन में सीरीज नज़र नहीं आ रही थी, लेकिन अब देखिए बिल्कुल सेम सीरीज ये बन गई है। अब उसी पैटर्न को फॉलो करेंगे। सबसे ऊपर जो है ऊपर की वैल्यूज़ को ऐड करेंगे। यहाँ पर वन कितनी बार आया है, ये आया है आपका ग्यारह बार, ओके। और सबसे पहली वैल्यू सबसे लास्ट की वैल्यू, इनको मल्टीप्लाई करेंगे। तो ऊपर जैसे ऐड करेंगे इलेवन आएगा आपको, नीचे करेंगे वन सबसे पहला फैक्टर, ट्वेल्व जो है लास्ट वाला फैक्टर, तो ये वन बाई ट्वेल्व इसका आपका, सॉरी इलेवन बाई ट्वेल्व इसका आंसर होगा। तो ये देखिए क्वेश्चन पहले अलग से दिख रहा था ये, लेकिन आपने इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है, आपको ध्यान से नंबर्स को देखना होता है। नेक्स्ट देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं इसी पैटर्न पर, ताकि आपको ये पैटर्न बिल्कुल क्लियर हो जाए और आप इन क्वेश्चन को बिल्कुल सेकंडों में सोल्व कर पाए। ये देखिए उसी पैटर्न का जैसे ये पहला क्वेश्चन लिया था मैंने अभी इससे जस्ट पहले, one by three plus one by fifteen plus one by thirty five plus one by sixty three plus one by ninety nine और नेक्स्ट लास्ट में है जो one by two fifty five. तो देखिए इसको कैसे हम उस क्वेश्चन की फॉर्म में देखेंगे। सबसे पहले वन बाई हमारा आएगा थ्री को क्या लिख सकते हैं, वन मल्टीप्लाई बाई थ्री, फिर वन बाई जो है फिफ्टीन को थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव। देखिए यहाँ पर भी कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं, लेकिन इनमें डिफरेंस दो दो का है, एक और तीन में दो का डिफरेंस, तीन और पाँच में दो का। फिर नेक्स्ट देखते हैं सेम पैटर्न फॉलो होता है या नहीं। थर्टी फाइव को फाइव इंटू सेवन, सिक्सटी थ्री को सेवन इंटू नाइन, तो सेम प्रोसीजर यहाँ पर फॉलो हो रहा है।
और 99 को नाइन इंटू इलेवन। देखिए दो दो का डिफरेंस आ रहा है नीचे सब में, सेम प्रोसीजर फॉलो हो रहा है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स है। तो सबसे लास्ट में कितना आएगा हमारा 255 को हम क्या लिखेंगे, 15 मल्टीप्लाई बाई 17। ओके, तो ये 255 को लिखेंगे। देख, तो ये सेम पैटर्न हमारा है। तो इसको कैसे करेंगे, फिर से हम ऊपर वाले जो न्यूमरेटर्स हैं उनको ऐड करेंगे। तो इनको ऐड करेंगे तो कितने टर्म्स हैं यहाँ पर, तो कुल जो टर्म्स बनेगी नीचे, सॉरी जो ऊपर है वो हमारी आठ बनेंगे वन। नोट करेंगे आप सभी को ध्यान से, तो आठ बनेगा सम। आठ बार एक को ऐड करेंगे तो एट बनेगा। नीचे क्या है, सबसे पहला नंबर सबसे लास्ट का नंबर वन इंटू सेवनटीन, तो एट बाई सेवनटीन आपका जो है आंसर होगा यहाँ पर। तो हमने ये जो है हमारा जो पैटर्न वन के क्वेश्चन थे उससे रिलेटेड चार क्वेश्चन देख लिए। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाएंगे, अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। तो इनसे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए आप पैटर्न में कन्वर्ट करके कर लेंगे या फिर सीधा दिया है तो आप ये क्वेश्चन कर लेंगे। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट पैटर्न, एक और इम्पोर्टेंट पैटर्न है यहाँ पर, वो देखते हैं। देखिए आपने ये क्वेश्चन भी जनरली देखे होंगे, एग्जाम में पूछे जाते हैं। One divide by one by two, eleven divide by one by two, one hundred eleven divide by one by two, और ऐसे चलती जाएगी सीरीज, ये ऐसे दे दिया है क्वेश्चन। ओके, तो यानी एक सीरीज फॉलो हो रही है, यहाँ पर एक बार एक है, यहाँ पर दो बार एक है, तीन बार एक है, चार बार एक है, पाँच बार एक है, छः बार एक है। ओके, और वन बाई टू दिया है साथ में। अगर आपको इसको फ्रैक्शन को सोल्व करके करने बैठेंगे तो बहुत समय लग जाएगा। तो इन क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से कैसे करेंगे ये देखते हैं। सबसे पहले देखिए एक पैटर्न को फॉलो करते हैं हम। अगर ऐसा पैटर्न दिया है तो इन क्वेश्चन को बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से कैसे करेंगे। एक बार एक दिया है, दो बार दिया है, तीन बार दिया है, चार बार दिया है, पाँच बार, छः बार। ओके, तो इन क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे देखते हैं। सबसे पहले हमें पैटर्न को नोट करना है, फिर देखेंगे मैक्सिमम कितनी बार तक दिया है, छः बार तक दिया है हमको यहाँ। ओके, छः बार तक। तो इनको सोल्व करने के लिए सबसे पहले अगर छः मैक्सिमम टर्म्स तक दिया है ये, तो हम कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स लिखेंगे एक से छः तक। एक से शुरू होंगे तो ये कौन से नंबर होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, जहाँ तक दिया है मैक्सिमम वहाँ तक नंबर लिखेंगे। ओके, फिर नोट करेंगे कितनी टर्म्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। ओके, छः टर्म्स हैं, तो जितनी टर्म्स हैं छः उसका हाफ कर देंगे, यानी कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं वो एक से छः तक लिखेंगे जितनी मैक्सिमम टर्म्स हैं। फिर नंबर ऑफ टर्म्स, ये हमारा क्या है, number of terms divide by two value है। ओके, तो ये कर देंगे। तो यहाँ पर जो हमें ये वैल्यू मिलेगी वो इसका आंसर होगी डायरेक्ट।
One two three four five nine, ये हमारा इसका आंसर है वैल्यू। देखिए कितनी लंबी चौड़ी एक ये आपको जो इक्वेशन लग रही थी वो आपने बिल्कुल सेकंडों में कर ली। तो नोट करना है पैटर्न को। सबसे पहले जितना मैक्सिमम टर्म्स हैं वहाँ तक कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स लिखे गए one two three four five six. जितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं उसका हाफ करेंगे, सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे, थ्री ऐड हो गया, तो इसको ऐड करेंगे, सिंपली इसका आंसर हो गया। अब इस पैटर्न पे कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वहाँ पे वन दिया था, अगर टू आ गया तो टू की जो रिपीटेशन है सेम पैटर्न में है यहाँ पर, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे हम करेंगे। वहाँ पर वन दिया था, सबसे पहले क्या करेंगे हम, वही सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे, जितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं वहाँ तक कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स रखेंगे, one two three four five six, ये नंबर्स हमने लिख लिए। अब यहाँ पर टू है तो हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे इसको, फिर वही सेम प्रोसीजर, जितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं यहाँ पर छः टर्म्स हैं उसका हाफ करेंगे, तो ये जो वैल्यू आएगी ये हमारी यहाँ पर वैल्यू आएगी, आंसर होगा हमारा। वही सेम प्रोसीजर हमें फॉलो करना है, ये जो वैल्यू आएगी ये इसका आंसर होगा। मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर थ्री, तो ये वैल्यू हम देखेंगे, ये हमारा आंसर आ गया। यहाँ पर आपने ये जो है सेकंडों में लंबे क्वेश्चन को कर लिया। एक और क्वेश्चन देखते हैं ताकि ये क्वेश्चन जो इस पैटर्न पर बेस्ड है वो भी आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए अब की बार हमें थ्री दे दिया गया है, तो इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करने वाला है, वही सेम प्रोसीजर हम फॉलो करेंगे। ओके, अगर टू दिया है तो हमने देख लिया, सेम प्रोसीजर देखना है, सेम टर्म्स जो रिपीट हुए, थ्री एक बार, थ्री दो बार, थ्री तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, कितनी भी टर्म्स तक हो सकता है ये। तो हमने छः टर्म्स हैं यहाँ पे, सबसे पहले वही सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे, one two three four five six, छः तक कंजिक्यूटिव नंबर्स को जो है लिखेंगे। अब थ्री है तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हम यहाँ पर, और फिर नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, छः है यहाँ पर, उसका हाफ करेंगे, तो ये यहाँ पर इस क्वेश्चन का सोलो जो सॉल्यूशन होगा बिल्कुल ये आंसर आएगा आपका। जो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और फिर ये जो थ्री है इसको ऐड कर देंगे, तो ये आपका जो है सॉल्यूशन होगा। तो फ्रेंड्स ये हमने जो दो इम्पोर्टेंट टाइप के क्वेश्चन देखे, उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनके टाइप के जो उनको उनके पैटर्न पर कैसे कन्वर्ट करना है ये हमने देख लिया है। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको जो है अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे और अब आप इनको जो है सेकंडों में कर पाएंगे। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वो वहाँ से मैं आपको जो है इसका जो जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स यहीं पर आज की वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे ट्रिक्स और अच्छे टॉपिक्स के साथ। Thank you.